तेंक यू कुमारी कंगना रावुत अधेक्षम होदे मैं आपकी धन्यवादी हूँ के आज मुझे आपने दो हसार चॉबीस के इस बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिदी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोगसभा है यह कोई सामान्य लोगसभा नहीं है इस लोगसभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शिष्णित्व हैं हमारे मान्य परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगा तार तीसरी बार परधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है, उसके लिए हम सब उन्हें जो हैं, वो हातिक बधाई देते हैं, साथ ही बधाई के पातर हैं, हम सब भाते जनता पार्टी के लोग, जिनें ये सौभागय प्राप्त हुआ, और मैं ये भी मानती हूँ, के हमारे भात वर्ष की जनता, जिन्होंने एक स्थिर, सहज और सफल सरकार को चुना है, اور एक संकल्प को चुना है, वो भी बधाई के पातर हैं, महोदे जी, हम सब जानते हैं, कि आज से दस साल पहले, हमारे देश की अर्थविवस्था का क्या हाल था, आज से दस साल पहले, हमारी संगर्ष सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थवेवस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले 10 सालों में वो अर्थवेवस्था 11 से 5 में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बजट है इस बजट से जो है वो हमारी अर्थ व्यवस्था को भी तिवरता मिलेगी महोदे जी और जो हमारा 2047 का जो संकल्प है कि विक्सित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम economy बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड़ा आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस तरास्ती के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतिया है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड़ के परभाव से जो पीडित है मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो वित मंत्री है शिर्मती सिता रमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका अभार प्रियक्त करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भातिय जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के बाद साट सालों में भी हिमाचल परदेश में नहीं हुआ था आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे आप सब हिमाचल जान चाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड बने थे और वो भी हमारे माननिय जो पुर परधान मंतरी अडल भी हारी जी रहे हैं उन्होंने अपने कारेकाल में जो है वो ग्रामिन क्योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले दस वर्षों में परधान मंतरी नरेंदर मोधी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्ज, ट्रिपल आइटी, आई-ई-एम जैसे वैश्विक स्तर के जो है वो संस्थान दिये है और वंदे भारत जैसी ट्रे है और 37 से जादा उसमें ब्रिजिज है ऐसे वैश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे मिली है और साथ ही पूरे देश के लिए जो एक बहुती अदभूत इंफ्रास्ट्रक्चर माबल है जैसे कि हमारी अटल टनल, 9 किलोमेटर की जो वो अटल टनल है विश्व की सबसे लंबी टनल है और वो एक सिंगल टूब हाइवे जो है वो पूरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हैडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल परदेश को दिये हैं अगर मैं ये सूची यहां पे रखूँ तो ऐसे राजे है जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहां घर-घर में जो है वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है एक भी माता एक भी बहन गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है और मेरा ये जो सौभाग्य है अठार्मी लोग सभा में महोदे जी मेरा ये सौभाग्य है कि जब मैं यहाँ पे आई थी तब महिला आरक्षन बिल जो राजनिती में महिलाओं को जो है 33% आरक्षन देता है वो बिल भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही यह सौभागेशाली जो है उन पे फोकस हो यह मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ और मेरी एक प्रातना रहेगी हमारे सरकार से कि हमारे मंडिक शेतर में अगर एक इंटरनेशनल एरपोर्ट हो तो अवश ही हमारी जनता का टूरिजम की दृष्टी से बहुत कल्यान होगा वो हमें जरूर इस विश्य में स करते हैं